नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि महाराष्ट्र में इस वक्त सियासी घमासान लगातार देखने के लिए मिल रहा है और आरोप और प्रत्यारोप का दौर भी देखने के लिए मिल रहा है। लगातार विपक्षी और सत्ताधार पार्टी एक दूसरे के ऊपर जो है काफी ज्यादा हमलावर नजर आ रहे हैं और तीखे शब्दों का प्रयोग करते हुए एक दूसरे के ऊपर प्रहार करते नजर आ रहे हैं। हाल ही फिलहाल में हमने आपको बताया कि किस तरीके से महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray ने BJP पर काफी ज्यादा तंज कसे थे। अब ऐसे में अब महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis ने भी अब Uddhav Thackeray के किए गए हर कटाक्ष का मुंह तोड़ जवाब दिया है। आखिर BJP नेता और महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis ने क्या कहा है, इसके बारे में आइए हम आपको जरा विस्तार से बता देते हैं। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और BJP के नेता Devendra Fadnavis ने अभी जो है एक महासंकल्प बैठक की। बैठक में BJP नेताओं संग हनुमान चालीसा पाठ के बाद Devendra Fadnavis ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री और Shiv sena के प्रमुख Uddhav Thackeray पर जमकर हमला बोला और वो टिप्पणी करते नजर आए। उन्होंने अयोध्या में विवादित ढांचा गिराने और BJP के किसी नेता के ना जाने को लेकर Uddhav Thackeray के तंज पर Fadnavis ने कहा कि जब मैं बाबरी गया तो 128 किलो का था। ये Devendra Fadnavis जब तक तुम्हारी सत्ता का बाबरी नहीं गिराएगा तब तक चैन से नहीं बैठेगा। उन्होंने कहा कि कोविड काल में उद्धव Facebook लाइव पर थे, हम मैदान में अलाइव थे। Fadnavis ने जोर देकर कहा कि इस देश में एक ही शेर है, उसका नाम है नरेंद्र Modi. Devendra Fadnavis ने कहा कि जब मैंने कहा कि राम आंदोलन में तुम्हारा एक भी नेता नहीं था तो इन्हें कितनी ज्यादा मिर्ची लगी। उद्धव जी, मैं जुलाई में नगर सेवक बना, अगस्त में एडवोकेट बना और यही Devendra Fadnavis राम आंदोलन में गया था। Devendra Fadnavis सिर्फ आंदोलन में नहीं गया बल्कि बदायूं की जेल भी गया था। उसी बदायूं जेल में हम इंतजार करते थे कि कोई शिव सैनिक आएगा, लेकिन कोई शिव सैनिक नहीं आया। Fadnavis ने आगे कहा कि मैं सोने का चम्मच लेकर पैदा नहीं हुआ। कार सेवक का मजाक उड़ाने वालों को कहना चाहता हूं, जब भी जरूरत होगी तो दोबारा कार सेवक बनेंगे। उन्होंने कहा कि Uddhav Thackeray तुम्हारा हिंदुत्व गधाधारी है। तुमने कहा कि हम हमें लात मारी, लात गधा मारता है, असली हिंदू ठोकर मारता है। उन्होंने कहा कि यदि कश्मीर में एक हिंदू का कत्ल हुआ हो तो 24 घंटे में तीन आतंकी को मार गिराया गया।
Fadnavis ने कहा कि मुंबई को हमें अलग करना है, लेकिन महाराष्ट्र से नहीं, तुम्हारे करप्शन और गुनाह से। कल का Uddhav Thackeray का भाषण सोनिया गांधी को समर्पित था। उन्होंने कहा कि मुंबई और महाराष्ट्र का ही एक बाप है, वो है शिवाजी महाराज। महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री पंत प्रधान के वीसी में आईपीएल देखने जैसा बैठा है। ये महाराष्ट्र का अपमान है। जिस तरह से आप राज्य को चला रहे हो वो आईपीएल से कम नहीं है। Devendra Fadnavis ने कहा कि उद्धव की सभा को मास्टर सभा कहा जा सकता है, लेकिन उसका भाषण सुनने के बाद समझ में आया कि ये तो लाफ्टर सभा थी। कल हमको लगा कि कुछ तेजस्वी सुनने को मिलेगा, कुछ अलग सुनने को मिलेगा, लेकिन लाफ्टर सभा थी। Devendra Fadnavis ने Uddhav Thackeray की शनिवार को हुई रैली पर कहा कि कल की सभा कौरव की सभा थी, आज की सभा पांडव की सभा है। उद्धव देश के पहले मुख्यमंत्री होंगे जिन्होंने दो सालों में एक भी सभा राज्य के विकास के लिए नहीं लिया। बाला साहेब ने भी नहीं सोचा होगा कि उनके पुत्र के कार्यकाल में हनुमान चालीसा पढ़ना गुनाह होगा और औरंगजेब के कब्र पर शीश झुकाने वाले गौरव की बात होगी। उद्धव पर करारा हमला बोलते हुए Fadnavis ने कहा कि संभाजी राजे की हत्या करने वाले औरंगजेब की कब्र पर ओवैसी शीश झुकाता है। Uddhav Thackeray को शर्म आनी चाहिए, चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। जो शिवाजी का नाम लेते थे उन्होंने अपनी तलवार मयान में रख दी, लेकिन हम अपनी तलवारों से हिंदुत्व की लड़ाई लड़ेंगे। अपने संबोधन से पहले महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और BJP के नेता Devendra Fadnavis ने मुंबई में अन्य नेताओं के साथ महासंकल्प बैठक में हनुमान चालीसा का जाप किया। इसके बाद Fadnavis ने कहा कि अब तो हनुमान चालीसा की शुरुआत हो गई है, अब लंका का दहन होगा। मेरे साथ ये सारी वानर सेना खड़ी है, ये सब मिलकर लंका का दहन करेगी। ये जो हालात हैं ये सब तो सुधर जाएँगे, लेकिन जाते-जाते कई लोग निगाहों से उतर जाएँगे। Fadnavis ने कहा कि Bala saheb thackeray ने कभी नहीं सोचा होगा कि Shiv sena की सरकार में कभी हनुमान चालीसा का पाठ करना देशद्रोह होगा। महाराष्ट्र के गोरेगांव में पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा, उन्होंने भाजपा नेताओं और कार्यकर्ताओं के साथ हनुमान चालीसा तो पढ़ी ही, साथ ही लंका दहन करने से लेकर वानर सेना तक हर बात को वो दोहराते नजर आए। उन्होंने कहा कि राणा दंपत्ति नादान है। पूर्व मुख्यमंत्री ने शनिवार को हुए Uddhav Thackeray की रैली की तुलना लाफ्टर शो से करते हुए कहा कि Uddhav Thackeray की रैली को देखो और सुन रहे थे, हमें हँसी आ रही थी। Devendra Fadnavis ने कहा कि कल उद्धव की रैली कौरवों की थी, जबकि आज हमारी रैली पांडवों की रैली है। उन्होंने कहा कि हमने अभी-अभी हनुमान चालीसा का जाप किया है। क्या Bala saheb thackeray ने कभी सोचा होगा कि उनके बेटे के शासन में हनुमान चालीसा पढ़ना राजद्रोह होगा और औरंगजेब की कब्र पर जाना राजकीय शिष्टाचार होगा? बता दें कि जनसभा के जनसभा में Devendra Fadnavis ने हैदराबाद के सांसद और एआईएमआईएम के चीफ असदुद्दीन ओवैसी पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि असदुद्दीन ओवैसी जाते हैं और औरंगजेब को उनकी कब्र पर श्रद्धांजलि देते हैं और Uddhav Thackeray इसे देखते रहे, आपको इससे शर्म आनी चाहिए। Fadnavis ने Nawab Malik, अनिल देशमुख, यशवंत जाधव पर भी निशाना साधा और कहा कि शनिवार की रैली में Uddhav Thackeray ने इनके मुद्दों पर कुछ भी नहीं कहा, राज्य के विकास पर कोई भी बात नहीं की। उन्होंने कहा कि मैंने जमीनी संघर्ष की राजनीति की है, फाइव स्टार की राजनीति नहीं की है। मैं चांदी का चम्मच मुंह में लेकर पैदा नहीं हुआ। Devendra Fadnavis ने कहा कि कार सेवकों पर हंसने वाले को कहूंगा कि जब भी हमें जरूरत होगी हम कार सेवक तैयार रहेंगे, आप मेरा राजनीतिक वजन कम नहीं कर सकते। उन्होंने कहा कि बाला साहब Sharad पवार को जो है मैदा का पोटा कहते थे, आज आप उसी शख्स के चरणों में हैं। Fadnavis ने कहा कि फोटो क्लिक करने से कोई बाप नहीं बनता है, कोई फोटो क्लिक करने से कोई बाघ नहीं बनता है। पूर्व सीएम ने कहा कि कोविड के दौरान Uddhav Thackeray Facebook पर लाइव थे और हम जमीन पर लाइव थे, हमारे आरोपों का उनके पास कोई जवाब नहीं है। उन्होंने कहा कि बाला साहब एक बाघ थे, लेकिन आज एक ही बाघ है और वो है नरेंद्र Modi, जो कि असली हिंदू है। Fadnavis ने कहा कि विधानसभा चुनाव में आप हमारे नाम से लोगों के पास गए, हमारे नाम पर वोट मिले और फिर आप Congress और NCP के पास चले गए। Fadnavis ने कहा कि हमें मुंबई को आपके भ्रष्टाचार घोटाले और खराब शासन से मुक्त कराना है। उन्होंने कहा कि Shiv sena औरंगाबाद का नाम संभाजीनगर करना भूल गई है। एक बार BJP से बाहर हो गए तो सब भूल गए। यही नहीं, कल महाराष्ट्र में विपक्ष के नेता Devendra Fadnavis ने Maha Vikas Aghadi सरकार की तुलना बाबरी जैसी संरचना से की। उन्होंने कहा कि तब तक आराम नहीं करेंगे जब तक कि इसे नीचे नहीं गिराते। Fadnavis ने कहा, मैं तब तक चैन से बिल्कुल नहीं बैठूंगा जब तक आपकी सत्ता के बाबरी जैसे इस ढांचे को गिरा नहीं देता। Fadnavis ने मुंबई में पार्टी की महासंकल्प सभा में भारतीय जनता पार्टी के अन्य कार्यकर्ताओं के साथ हनुमान चालीसा का जाप करने के बाद उन्होंने कहा कि हमने सिर्फ हनुमान चालीसा का जाप किया। क्या Bala saheb thackeray ने कभी सोचा था कि उनके बेटे के शासनकाल में ये एक राजद्रोह हो जाएगा और औरंगजेब की कब्र पर जाना एक राजकीय शिष्टाचार हो जाएगा? Fadnavis ने Uddhav Thackeray की रैली को लाफ्टर शो बताया और इस दौरान वो जमकर हमला बोलते नजर आए। बता दें कि Uddhav Thackeray ने जब जनसभा की थी तो उन्होंने कहा था कि बाबरी ढांचे को गिराने के लिए Devendra Fadnavis जो बोलते रहते हैं वो वहां मौजूद नहीं थे, मराठी लोग थे। अगर Devendra Fadnavis जाते तो उनके वजन से ही बाबरी ढह जाती।
और उसके बाद उन्होंने भाजपा पर कई सारे आरोप लगाए, कई सारे गंभीर आरोप वो लगाते नजर आए थे, कई सारी बयानबाजी करते नजर आए थे, काफी कुछ उन्होंने जो है टिप्पणी की थी। अब ऐसे में उन सभी टिप्पणियों का जवाब देने के लिए आपको बता दें कि Devendra Fadnavis की तरफ से जैसे ही Uddhav Thackeray का जनसभा खत्म हुआ था, उनकी तरफ से एक ट्वीट किया गया था जिसमें यह कहा गया था, जवाब दिया जाएगा वो भी करारा। मोहित काम्बोज की तरफ से भी ट्वीट किया गया था और कहा था कि इन सभी किए गए कटाक्ष का जवाब मिलेगा और ये जवाब जल्द और बहुत ही करारे तौर से मिलेगा। अब ऐसे में इसे लेकर जो है उन्होंने Devendra Fadnavis को टैग भी किया था। ये कहा जा रहा था कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis Uddhav Thackeray द्वारा किए गए हर बयान पर, हर तंज पर जो है उसका उन्होंने जवाब देंगे। तो जिस तरीके से Uddhav Thackeray ने गधा जो है गधाधारी, जिस तरीके से उन्होंने जो है फेक हिंदू, साथ ही Devendra Fadnavis को लेकर भी कई सारी बयानबाजी की थी, उन सभी पर जो है टिप्पणी करते हुए आज महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis ने Uddhav Thackeray को मुंहतोड़ जवाब दिया है। और साथ ही साथ ये संजय राउत के लिए भी मुंहतोड़ जवाब है, जो कि कह रहे थे कि ये जो है अभी तक की सबसे बड़ी जनसभा है, शेर की दहाड़ है, ये सारी चीजें। तो ये बात भी उन्होंने यानी Devendra Fadnavis ने कह दी कि Bala saheb thackeray एक शेर थे और आज के वक्त में कोई शेर है तो वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi है। तो साफ तौर पर देख सकते हैं कि महाराष्ट्र में सियासी पारा लगातार चढ़ा हुआ है। कभी घोटालों का मामला, कभी लाउडस्पीकर का मुद्दा, कभी हनुमान चालीसा का मुद्दा, लगातार कई सारे मुद्दे उठते रहते हैं और इसमें सत्ताधारी पार्टी और विपक्ष आमने सामने नजर आते हैं। ऐसे में एक बार फिर से जो है बयानबाजी देखने के लिए मिली। पहले सत्ताधारी पार्टी की तरफ से Uddhav Thackeray महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने कई सारी बातें और कई सारी बयानबाजी की, तो वही दूसरी तरफ आज जो है उनको मुंहतोड़ जवाब महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis की तरफ से भी सुनने के लिए मिला। तो ऐसे में आपने ये पूरा मामला जो है बड़े ही विस्तार से जान और समझ लिया है कि आखिर Devendra Fadnavis ने Uddhav Thackeray को क्या कुछ जवाब में कहा है। और ऐसे में इस पूरे मुद्दे पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।